शान्त चित्त के लिये मंत्र वन्दे विष्णु भवभय हरम सर्वलों के इकनाथम भै चिन्ता से अशांत मन को शांत करने के लिए सबसे सरल तरीका है भगवान विष्णु की शैन छवी के सदा मंद मंद मुस्कुराते चहरे की कलपना कर उनका स्मरण करना मंत्र पाठ करना प्राचीन काल से ये विधी रिश्यमुनियों को भै चिन्ता को दूर रखने में उप्योगी रही है इस मंत्र को दस बार दोहराने पाठ करने से निश्चित ही भै का नाश होता है इस मंत्र का जाप करते समय दोनों हाथों को वायू मुद्रा में रखना विशेश लाबदायक होता है क्योंकि ये मुद्रा पूरे शरीर में वायू के प्रवाह को संतुलित करती है और मन को शान्त रखती है वायू मुद्रा के लिए आप अपने दोनों हाथों के अंगूठे से पहली यानि तरजनी यानि पहली उंगलियों के सबसे उपर वाले भाग को अंगूठों के सबसे निचले भाग से ऐसी रखें के अंगूठे के सबसे निचले भाग का दबाव तरजनी उंगली के सबसे उपरी हिस्से पर पड़ें बाकी सभी उंगलियों को एकदम सीधा रखें शांतकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसत्रुषं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मिकांतं कमलनयनं योगि भिर्ध्यान गम्यं वन्दे विष्रूं भवभयाहरं सर्वलोके कनाथं शांतकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसत्रुषं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मिकांतं कमलनयनं योगि भिर्ध्यान गम्यं वन्दे विष्रूं भवभयाहरं सर्वलोके कनाथं शांतकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसत्रुषं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मिकांतं कमलनयनं योगि भिर्ध्यान गम्यं वन्दे विष्रूं भवभयाहरं सर्वलोके कनाथं